Junior guard reporting sir.
Hello friends, welcome back to my channel Moitrayee's Crafty Castle. मेरा लास्ट बालकनी मेकओवर वीडियो में बहुत व्यूअर्स ने मुझे पूछा था ये टीन गार्ड मैंने कैसे बनाया था, तो आज मैं इस वीडियो में आप लोगों के लिए यही लेके आई हूँ। इस गार्ड को बनाने के लिए मैंने एनामेल पेंट का कुछ खाली डिब्बे का यूज़ किया था, लेकिन अभी मेरे पास इतने सारे तो डिब्बे नहीं हैं, लेकिन मुझे ये वाला मिल गया है। इसको मैंने ऑलरेडी कुछ पेंट करके रखा था कुछ D I Y में यूज़ करने के लिए, तो अभी मैं इसी को यूज़ करके आपको दिखाऊंगी कैसे मैंने इस कैन को बनाया। सबसे पहले मैं टिन can की वन थर्ड हिस्से में एक मार्किंग लगा रही हूँ। ये मार्किंग लगाने से मुझे पेंट करने में थोड़ा इजी हो जाएगा। और यहाँ पे जहाँ जहाँ थोड़ा सा कलर चिप ऑफ हुआ है उसको भी मैं निकाल दी हूँ। और बाकी के जो टू थर्ड हिस्सा है उसमें मैं कुछ वर्टिकल लाइंस भी ड्रॉ कर रही हूँ। और अभी एक मास्किंग टेप यहाँ पे मैं लगा रही हूँ और मास्किंग टेप लगा लेने के बाद इसके ऊपर के हिस्से में मैं पेंट कर लूँगी। और यहाँ पे मैं एनामेल पेंट का ही यूज़ कर रही हूँ, डार्क ग्रीन कलर का मैंने यूज़ किया है। और इस कलर को सूखने के लिए मैं ट्वेंटी फोर आवर्स के लिए रख दूँगी। कलर सूख जाने के बाद मैं मास्किंग टेप को हटा रही हूँ और ये दोनों कलर के बीचों बीच में एक बेल्ट बनाऊँगी। और बेल्ट बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एयर ड्राई क्ले का यूज़ किया है और एक्स्ट्रा क्ले को मैंने हटा दिया है। और जहाँ पे थोड़ा सा टेढ़ा मेढ़ा था उस पोर्शन को मैं एक नाइफ़ की मदद से सीधा कर रही हूँ। और यहाँ पे मैंने एक क्यूट सा बकल भी बना दिया है। आप अपने हिसाब से कुछ भी डिटेलिंग इसमें ऐड कर सकते हो। और ये क्ले अच्छे से सूख जाने के बाद जो वर्टिकल लाइंस मैंने बनाया था उसमें मैं रेड कलर से कुछ स्ट्राइप्स बना लूँगी। तो मैंने पहले सोचा था जो ग्रीन कलर ऑलरेडी पेंट किया हुआ है इसमें मैं पेंट नहीं करूँगी, लेकिन कहीं कहीं मास्किंग टेप निकालते वक्त चिप ऑफ हो गया कलर, तो इसीलिए मैंने एक लाइट ग्रीन कलर यहाँ पे बना रही हूँ और उसी से कुछ और स्ट्राइप्स मैंने यहाँ पे बना दिया है। फिर से इसे अच्छे से सूखने के लिए रख देना है क्योंकि एनामेल पेंट सूखने में बहुत टाइम लेता है। और ये अच्छे से सूख जाने के बाद बाकी का डिटेलिंग मैं एक्रेलिक पेंट से बना रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने वाइट कलर से इसका कॉलर बना दिया, कुछ बटन्स बना दिया और जो बेल्ट है इसमें भी मैंने वाइट कलर से पेंट कर लिया है। अभी मैं इसका जो हेड है वो बनाऊँगी और इसके लिए मैंने एक मार्किंग कर लिया है जहाँ पे मुझे कान और नाक को लगाना है और क्ले से मैं इसका कान और नाक बना रही हूँ और इसको मैं ग्लू से पहले इसमें चिपका लूँगी। और ये अच्छे से जब सूख जाएगा, सूख जाने के बाद इसके ऊपर मैं वाइट एनामेल पेंट से एक दो कोट मैंने लगा लिया है क्योंकि इसमें बहुत सारा प्रिंट था, इस प्रिंट को मुझे छुपाना था, तो इसीलिए मैंने वाइट कलर का इसमें दो कोट मैंने लगा लिया। उसके बाद मैंने एक ब्राउन कलर बनाने की कोशिश किया था, लेकिन पता नहीं कैसे ये ब्राउन कलर के जगह में लाइलैक कलर बन गया और मैंने इसी कलर से ही पेंट कर लिया। वैसे तो अच्छा ही लग रहा है, लेकिन ब्राउन कलर होता तो शायद और अच्छा लगता। और ये सूख जाने के बाद इसमें भी मैंने कुछ डिटेलिंग ऐड कर दिया है।
सारे डिटेलिंग मैंने यहाँ पे एक्रेलिक पेंट से ही किया है क्योंकि एनामल पेंट के ऊपर मैंने देखा है एक्रेलिक पेंट रहता है। अभी मैं इसका हैट बनाऊंगी और इसके लिए जो मैंने कप प्लेट का सेट लिया था उसी का यूज़ करूँगी। और प्लेट का जो एज है इसको मैंने कट करके निकाल दिया और जो कप है उसका भी मैंने हैंडल को निकाल दिया। अभी मैं फेविबॉन्ड ग्लू से इन दोनों को चिपकाऊंगी। थोड़ी देर ग्लू को मैं लगा के रख दूँगी, उसके बाद मैं एक दूसरे को चिपका लूँगी। और ये अच्छे से चिपक जाने के बाद एयर ड्राई क्ले से कुछ डिटेलिंग मैं इसके ऊपर भी बना लूँगी। और ये क्ले जब अच्छे से सूख जाएगा उसके बाद मैं इसके ऊपर लगाऊंगी जैसो का एक कोट, क्योंकि प्लास्टिक के ऊपर आप अगर पेंट करोगे over the period of time वो पेंट निकल जाता है, इसीलिए जैसो लगाना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पे मैंने होममेड जैसो का ही यूज़ किया है। और ये जैसो सूख जाने के बाद यहाँ पे मैंने फिर से एनामल पेंट का ही मैंने यूज़ किया है और जो डिज़ाइन है उसको मैं एक्रेलिक पेंट से हाईलाइट कर ली हूँ। अभी मुझे इसका हैंड और ग्लव्स बनाना है। इसके लिए मैंने मैक्रमी रोप ले लिया है और मैक्रमी रोप के ऊपर मैं एयर ड्राई क्ले को ऐसे लगा रही हूँ और इसको मैं एक ग्लव्स का शेप दे दूँगी और ग्लू से मैंने इसको चिपका लिया है और ऐसे मेरा दो ग्लव्स बन के रेडी हो गया। क्ले से ही मैंने इसका शूज़ बना लिए हैं और इसको सूखने के लिए मैं टीन के साथ ऐसे रख रही हूँ जिससे ना एक आर्क बन जाएगा, तब मुझे इसको बाद में चिपकाने में बहुत ईजी हो जाएगा। और मैं मैक्रमी रोप को भी ग्रीन कलर से पेंट कर रही हूँ। यहाँ पे मैंने एनामल पेंट का ही यूज़ कर दिया है, आप एक्रेलिक पेंट भी यूज़ कर सकते हैं। ग्लव्स को मैंने वाइट एक्रेलिक पेंट से पेंट कर दिया और शूज़ को मैंने ब्लैक कर दिया है पेंट। और अभी इन सबको Assemble कर लेना है। इसमें मैंने एरल्डाइट ग्लू का यूज़ किया है। यहाँ पे एक हार्डनर और रेजिन आता है, इन दोनों को मिक्स करके मैं इसको यहाँ पे चिपका लूँगी। और इसको Assemble कर देने के बाद हम लोग का क्यूट सा टीन गार्ड बन के रेडी हो गया। आज का D I Y आप लोगों को कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मैं आपसे मिलती हूँ एक नए वीडियो के साथ, तब तक खुश रहिए, अपने घर को सजाते रहिए और अपना ढेर सारा ख्याल रखना मत भूलिए। Bye bye.